Hello hello friends, welcome to UNBORING ACADEMY। और ये चौथी क्लास है, चौथा चैप्टर, और इसका टाइटल है, ये जो सेक्शन है जो हड़प्पन सोसाइटीज़ के ऊपर जो क्वेश्चंस आते हैं सीटेट के पेपर टू में सोशल स्टडीज़ में, उसको हम लोग इस चैप्टर में, इस वीडियो में एड्रेस करेंगे और समझेंगे। और जो लास्ट ईयर क्वेश्चंस आ रखे हैं उसको भी देखेंगे, जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स है उसको भी समझने की कोशिश करेंगे, और इंपॉर्टेंट साइट्स भी हम लोग फटाफट एक बार रिवाइज कर लेंगे, कोशिश करेंगे उसको भी करने की। आइए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से, ठीक है। The ruins of the Harappa was the first described by, सबसे पहला डिस्क्राइब किया किया गया। देखो यहाँ पे ना तीन चीजें हैं, तीन लोग हैं जो इंपॉर्टेंट है, जिनका नाम याद रखना जरूरी पड़ जाता है। देखो चा, चार्ल्स मेसन, जॉन मार्शल और अलेक्जेंडर कनिंघम, तीनों लोग इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहला अगर इसने जैसे सवाल किया कि सबसे पहला जिक्र किसने किया कि यहाँ पे एक सभ्यता हो सकती है, ठीक है, यहाँ पे सबसे पहली सभ्यता हो सकती है, उसका जिक्र हुआ चौदह सौ बयालीस में, किसने किया? चार्ल्स मेसन ने किया। हड़प्पा नाम की सभ्यता बिल्कुल दुनिया से अछूती अनजान थी, किसी को नहीं पता था कि एग्जिस्ट कर सकती है या है, <clears throat> ठीक है। तो लेकिन चार्ल्स मेसन ने इस बारे को बता दिया कि नहीं भैया देखो यहाँ पे खोदोगे तो कुछ मिलेगा बढ़िया, हड़प्पा सिविलाइजेशन है। लेकिन प्रॉपर हड़प्पा का जो पहला मतलब खोज जिसने किया है या जिसने सिटी खोज के निकाला, वो निकाला उन्नीस सौ इक्कीस में by John Marshall. John Marshall ने काम किया। अच्छा, एक और नाम आता है अलेक्जेंडर कनिंघम का। अलेक्जेंडर कनिंघम का क्या रोल था? अलेक्जेंडर कनिंघम का रोल था archaeological survey of India, A S I. इसकी स्टैब्लिशमेंट जिसने जिसने की है ना, उसको कहते हैं अलेक्जेंडर कनिंघम, ठीक है। तो तीनों नाम आप याद रखिए, तीनों नाम अलग अलग तरीके से पूछा जा सकता है। जैसे अगर इस सवाल को थोड़ा सा ट्रिकी बना दिया, इसने पूछा कि सबसे पहला जिक्र किसने किया था, डिस्क्राइब किसने किया था, ठीक है। तो डिस्क्राइब तो अठारह सौ बयालीस में ही हो गया था चार्ल्स मेसन के माध्यम से, लेकिन जो खुदाई हुई थी हड़प्पन सिविलाइजेशन वो किसने किया है? जॉन मार्शल ने किया हुआ है। अच्छा, इसी चलते चलते एक चीज मैं और बता दूं कि हड़प्पन सिविलाइजेशन का नाम कैसे पड़ा। तो हड़प्पा की जो साइट है वो बहुत ढेर सारी वहां पे साइट्स है, लेकिन पूरी साइट्स के समूह को कहते हैं हड़प्पन सिविलाइजेशन, क्योंकि एक जगह है जिसका नाम है हड़प्पा। सबसे पहले जो जगह पे खुदाई चालू हुई थी वो जगह थी हड़प्पा, इसलिए पूरी सभ्यता का नाम ही पड़ गया हड़प्पन सिविलाइजेशन। हड़प्पा की जो सब, जो खुदाई हुई वो ऐसा नहीं कि सबसे जो विभिन्न साइट्स खोज, खोजी गई उसमें हड़प्पा सबसे बड़ी साइट नहीं है, सबसे इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी सबसे पहली साइट है, इस वजह से पूरी सभ्यता का नाम पड़ गया हड़प्पन सिविलाइजेशन, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा चार्ल्स मेसन, अगर जिक्र की बात आती है तो। वर्णन किसने किया सबसे पहला?
अगला सवाल देखते हैं, which of the following is incorrect, इसमें से क्या सही नहीं है। क्या क्या दो ऑप्शन दिया हुआ है। हड़प्पा के खंडहरों का वर्णन सबसे पहले जॉन मार्शल ने किया, नहीं जॉन मार्शल ने नहीं किया था, अभी थोड़ी देर पहले देखा चार्ल्स मेसन ने किया था, चार्ल्स मेसन ने किया है ना। जॉन मार्शल ने तो खुदाई की है 1921 में, इन्होंने जिक्र कब किया है 1842 में, ठीक है। तो पहली लाइन गलत है, पहले हड़प्पा स्थलों की खुदाई चार्ल्स मेसन द्वारा की गई, उल्टा कर दिया इसने, इसलिए दोनों ही इनकरेक्ट है, both are incorrect, all of this, A and B, A and B both are. पूछ रहा कौन सा इनकरेक्ट है, दोनों ही इनकरेक्ट है। चार्ल्स मेसन का नाम ऊपर होना चाहिए और जॉन मार्शल का नाम नीचे होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से ट्रिकी क्वेश्चंस आते हैं, आपको याद रखना पड़ेगा। हिस्ट्री के क्वेश्चन तो यार देखो इसीलिए होते हैं ना कि आप तुक्केमारी नहीं कर सकते हो, आपको एग्जैक्ट पता होना चाहिए कि किसने आदमी ने कौन सा काम कब किया है, नहीं तो उसमें से तुक्के मत मारो। अगला सवाल पे हम लोग चलते हैं। चलो, consider the following two statement A and B, choose the correct answer. दो स्टेटमेंट दिया हुआ है आपके सामने, ए और बी, उसमें से सही स्टेटमेंट को चुनना है। पहला क्या है, देखो घूम फिर के सवाल ढेर सारे यहाँ से बन सकते हैं। जॉन मार्शल ने सबसे पहला एक्सकवेशन किया हड़प्पा साइट का, बिल्कुल सही बात है। The most accepted period of the civilization is 3000 BC से 1500 बीसी, नहीं ये चीज गलत है। देखो जो जनरली हड़प्पन सभ्यता को एग्जिस्टेंस को कहा जाता है ना, वो कहा जाता है कि 2500 से शुरू हुई थी, कोटडीजी, आमिर, इन सब जगहों पे, अफगानिस्तान की जगहों पे, लेकिन ये अच्छे से मतलब प्री हड़प्पन सिविलाइजेशन को आप कह सकते हो 2200 के 50 के आसपास से थोड़ा बेहतर शहर बनना चालू हो गए थे। 2000 के आसपास ये ठीक ठाक थी और 1750 तक आते आते ये सब कुछ मामला खत्म हो गया था, यहाँ तक कुछ नहीं बचा था, बिल्कुल लास्ट खत्म हो गया था। तो 3000 बीसी से नहीं माना जा सकता है, माना जाएगा करीब अगर 2500 एक अमूमन माना जाए, और 1500 नहीं वो 1750 तक जो है सारे मामले खत्म हो चुके थे ये इंडस वैली सिविलाइजेशन के। तो ये दी हुई डेट सही नहीं है। आ, लेकिन जो पहला आंसर है कि जॉन मार्शल ने सबसे पहले खुदाई की थी हड़प्पन साइट की, हाँ बिल्कुल सही बात है, जॉन मार्शल ने खुदाई की थी, कब की थी, 1921 में की थी, ठीक है। तो मेरे ख्याल से दोनों ही आंसर आप लोग समझ गए होंगे, both A and B are true.
अगला सवाल देखते हैं। Which of the following statement is true about Harappan civilization? Harappan civilization के बारे में कौन सा स्टेटमेंट ठीक है? चलिए क्या है, चार स्टेटमेंट दिए गए हैं। पुजारी समाज का सबसे प्रभावशाली समूह था, नहीं ऐसा नहीं है, आप इस चीज को नहीं कह सकते हैं कि पुजारी जो है हड़प्पन सिविलाइजेशन में, इंडस वैली सिविलाइजेशन में एक इंपॉर्टेंट जगह रखता था, क्योंकि बहुत ये जो ब्राह्मणिकल ब्राह्मण समाज का जो या जो पूजा पाठ करने वाले समाज का जो आधिपत्य है ये बाद में आया। उस टाइम पर तो समाज प्रीस्ट वगैरह में बटा भी नहीं था, क्लियर नहीं है। अगर किसी का आधिपत्य था ओवरऑल कह सकते हैं तो ऑलिगार्क का था, जो शहर के अमीर लोग थे उनका जो है इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा थी हड़प्पन सिविलाइजेशन पे। पुजारियों का समाज पे बड़ा प्रभाव था, इसकी कोई क्लियर वो नहीं मिलती है। स्लेवरी सिस्टम का भी, दासता गुलामी का भी कुछ नहीं मिलता है। लोग पूर्णतः शाकाहारी थे, इसको भी नहीं कह सकते हैं। कैसे कह सकते हैं कि लोग पूर्णतः शाकाहारी थे और मांस का टुकड़ा नहीं खाते थे, ऐसा नहीं है। दे दे हंटर गैदरर थे वो, तो उनको तो हंटर गैदरर थे और सबसे पहले जो है शहरों में रहने वाले लोग थे, तो उनका मुझे नहीं लगता इस तरीके का कुछ मिला है। They were scribe help prepare the seals, यहाँ पे स्क्राइब थे जो लोग स्थलीय लोग जो है शास्त्री लोग थे, जो, जो क्योंकि सील्स जो होता है ना, सील छोटे छोटे टुकड़े को कहते हैं। आइए मैं थोड़ा सा आपको सील्स की फोटो दिखा देता हूँ, सील्स कह, कहते किसको हैं। और हड़प्पा की हड़प्पा की जो सील्स वगैरह थी, देखिए इस तरीके की बहुत ढेर सारी सील्स मिली हैं, ठीक है। ये देखो आप, ये हड़प्पा की इस तरीके की छोटी छोटी मोहरें हो रहती थी। ये ये जो अमीर लोग हैं या जो प्रभावशाली लोग हैं वो अपनी मोहरें इसके ऊपर लगा देते थे, ठीक है। स्टीएटाइट की बनती थी ये, स्टीएटाइट की, तो इस तरीके से इसके ऊपर जो है अधिकतर के ऊपर जो बैल है ना, जिसके जिसमें सींगें निकली हुई हैं, उसको जो है बहुत ढेर सारी सील्स के ऊपर, और पशुपति की सील एक बहुत इंपॉर्टेंट सील है जो उस टाइम पे पाई जाती है ना। तो हड़प्पा के टाइम पे देखिए पशुपति नाथ की अभी मैंने बोला ना एक सील है, ये बहुत फेमस सील है, ये टूटी हुई है आधी आधी यहाँ से टूटी हुई है। यहाँ पे आप देखिए पशुपति भगवान बैठे हुए हैं। इसका इससे इस तरह इस चीज को भी जोड़ा जाता है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन वाले हो सकते हो सकता है शिव के भक्त थे, शिव के उपासक थे, लेकिन इसका पूर्ण प्रमाण नहीं मिलता है, क्योंकि इसमें पूरी ये जो सील मिली है इसमें एक अंदेशा अंदेशा लगता है कि शिव भगवान बैठे हुए हैं बीच में, लेकिन इसको पूर्णतः कहा नहीं जा सकता है कि ये सील पे शिव जी की ही मूर्ति है। पशुपति को कहते हैं, मोहनजोदाड़ो में ये सील मिली थी, ठीक है।
तो दे वर स्क्राइब्स, मैंने आपको दिखा दिया कि स्क्राइब कहते किसको हैं। ऐसे लोग थे जो सील्स वगैरह तैयार करते थे, क्योंकि सील्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल था उस टाइम पे। ठीक है, अगला सवाल पे चलते हैं। The Harappan imported lapis lazuli, lapis lazuli को हड़प्पन ने कहाँ से इंपोर्ट किया? हड़प्पन लोग जो थे व्यापार में काफी आगे थे और दुनिया की अलग-अलग जगहों से व्यापार भी करते थे। मेसोपोटामिया से भी कुछ सामान आता था और ईस्टर्न यूरोप से भी कुछ, सॉरी वेस्टर्न यूरोप से भी ये लोग इंपोर्ट करते थे। लोथाल नाम का इनका डॉकयार्ड था, लोथाल नाम का डॉकयार्ड था जो गुजरात में था। ठीक है, दो जो है ए, ए, जगह थी, दिलमन और मकान, दिलमन और मकान। ये, ये जो है ट्रेडिंग स्टेशन और स्टॉपिंग स्टेशन भी थे मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन और हड़प्पन सिविलाइजेशन के बीच जो कारोबारी जो है चहलकदमी आते जाते थे वो लोग इन दो, इन दो जगहों पे रुकते थे। तो ये सारी जगह जो है हिस्टोरिकली इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। ठीक है, तो लेकिन, लेकिन लैपिस लजूली जो है बेसिकली जो इन लोग इंपोर्ट करते थे वो बदख्शां और कश्मीर से इंपोर्ट करते थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। Which of the following statement is true about fiancee? Fancy fancy जो है ये जो चीनी मिट्टी के जो बर्तन वगैरह होते हैं और जो चिकनी जो है आ, आ, मिट्टी के बर्तन होते हैं उसको कहते हैं। तो ये कह रहे हैं कि कौन सा स्टेटमेंट इसके बारे में सही है। तो ये है क्या क्या स्टेटमेंट है, bangles, earring, tiny vessels were made from fancy. बिल्कुल सही बात है, छोटे छोटे बैंगल्स वगैरह इस चीज से बनाए जाते थे। ठीक है, इसे नेचुरल प्रोडक्ट, ये नेचुरल प्रोडक्ट नहीं होता, इसको बनाया जाता है। और टेक्नोलॉजी हड़प्पन के पास थी क्योंकि उस जमाने के बहुत ढेर सारे चिकने ग्लास प्लेट और पॉट्स जो रंगीन पॉट्स हैं जो जिनको मिट्टी में आग में पकाया गया है, चिकना किया गया है, वो भी मिला है इंडस वैली सिविलाइजेशन का। तो ये नहीं कह सकते कि उनके पास इस चीज़ की टेक्नोलॉजी नहीं थी। ठीक है, तो वो सीटेट में ना बहुत ज़्यादा गहराई में नहीं उतरेगा, लेकिन क्या है कि आपको बेसिक तो पता होना चाहिए ना। ठीक है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन में क्या क्या हुआ, कैसे कैसे लोग थे, जो इंपॉर्टेंट साइट्स थी, वो आपको बेसिक इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। बहुत अच्छा, एंशिएंट हिस्ट्री का कहना ये है कि मतलब मेरी सलाह ये है कि बहुत ज़्यादा मत डिटेल में घुसिएगा, जितना आपको मिल रहा है उतने में ही आप रुक जाइए, क्योंकि एंशिएंट हिस्ट्री जो है समंदर है, अगर आप गोता लगाना चालू कर दोगे तो आप कभी वापस नहीं आओगे।
How do archaeologically know that Lothal was a dockyard in the Indus Valley civilization? लोगों को कैसे पता चला, आर्कियोलॉजिकल जो पूरा पुरातत्व वाले हैं उनको कैसे, अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया कि लोथल नाम का एक जगह थी जहाँ पे शिप वगैरह आते रहते थे, ठीक है। तो वो इस इस तरीके से पता चला कि evidence of an artificial brick dockyard, ठीक है। तो यहाँ पे ईंटों का समूह मिला है जिससे ये पता चलता है कि ये एक डॉकयार्ड ही था। डॉक डॉकयार्ड मतलब गोदी, जहाँ पे जहाज वगैरह आता है, जहाज वगैरह जाता है, पूरा शहर बना हुआ है ना, शहर वगैरह आप जब जितना खोदते जाते हैं उतना वो चीजें मिलती जाती है। देखिए कितना प्रकृति में है ना कि एक एक सभ्यता खत्म होती है फिर दूसरी आती है, दूसरी खत्म होती है तीसरी आती है, समय का पहिया इस तरीके से चलता रहता है। लेकिन जो आगे के लोग हैं वो पीछे के जब सभ्यताओं के बारे में जानकारी पाते हैं और खुदाई वगैरह करते हैं तो उनको उस समय के तमाम अवशेष वगैरह मिलते हैं, जैसे इंडस वैली सिविलाइजेशन के अवशेष वगैरह खूब <clears throat> मिलते हैं। How do archaeological know that cloth was used in Harappa? कैसे पता चले कि उन लोगों को क्लोथ की, ये इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोगों को कपड़े की जानकारी थी, वो लोग कपड़ा पहनते थे और कपड़े का व्यापार भी करते थे, ठीक है। तो ये सच्चाई है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग कपड़े का व्यापार करते थे, कपड़ा पहनते थे। अच्छा, भारत का एक बहुत स्ट्रांग पॉइंट रहा है कपड़ा हमेशा से, ठीक है, क्योंकि भारत की जो ज्योग्राफी है ना उसके हिसाब से कॉटन प्रोडक्शन बहुत आसानी से हो सकता है भारत में, जबकि यूरोप की जो जो ज्योग्राफिकल लोकेशन है ना वहाँ पे कपड़ा और कॉटन बहुत अच्छे से प्रोड्यूस नहीं हो सकते, क्योंकि कपड़े को, कपास को, कॉटन को प्रोड्यूस करने के लिए आपको गर्म प्रदेश चाहिए जहाँ पे नमी हो, ब्लैक सॉइल चाहिए जो उस नमी को होल्ड कर सके, ठीक है। बारिश हो गर्मी में, ठंड में बारिश ना हो जैसे कि ब्रिटेन में होती है, ब्रिटेन में ठंड में बारिश होती है। तो भारत हमेशा से कपड़े का एक बहुत बड़ा जो है हब रहा है और एक्सपोर्ट करता रहा है, एक्सपोर्टर रहा है। आप ये कह सकते हो दुनिया का fashion hub, clothing hub, cotton hub Bharat ही रहा है। जो आज के टाइम पे मिलान, इटली, पेरिस ये वो कहने लगे ना, या ब्रिटेन आ, के जो मैनचेस्टर वगैरह है, मैनचेस्टर जो है, उनको कॉटन कहाँ से जाता था? भारत से ही जाता था सारा कॉटन। ये सब जो है एक तरीके से कॉलोनियल लिगेसी है इसके, इसमें ये सारी चीज़ें हैं कि उनको ये हमसे ज़्यादा उनको नहीं पता था। हम तो विश्वगुरु वाकई में रहे हैं। अगर कोई कह रहा है ना, आप उसको फैक्ट्स बोलो कि अगर आप मतलब कि विश्वगुरु अगर कोई मजाक उड़ाए, आप उसको फैक्ट्स बोलो, चुप करा दो उसको। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन के टाइम से ही कपड़े का प्रोडक्शन और कपड़े का व्यापार चालू था, ये सच्चाई है। क्यों? क्योंकि Pieces of the cloth attached to the lid of the silver lid of the silver vessel was excavated. एक मर्तबान खोजा गया था जिसके जिसके मुंह पे कपड़े से उसको ढका हुआ था, इंडस वैली सिविलाइजेशन के पीरियड का। तो ये चीज़ इससे बिल्कुल साफ प्रूफ मिलता है, क्योंकि देखो आप कपड़े को तो ज़मीन के नीचे धंसा दो अगर और पाँच हज़ार साल बाद निकालो तो आपको तो मिलना नहीं है, ठीक है। तो लेकिन कुछ कपड़े बच गए थे, तो एक इसी तरीके से एक मर्तबान खोजा गया जो इंडस वैली सिविलाइजेशन के टाइम का है, उसके उसका जो मुंह मुहाना था वो कपड़े से बंधा हुआ था। इससे हमको ये चीज़ श्योर हो गया कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग भी कपड़े के बारे में जानते थे और वो लोग उसका इस्तेमाल भी करते थे। Which of the following is incorrect statement, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है। The house were generally multi storey, जो इंडस वैली सिविलाइजेशन के जो घर थे वो आ, कई स्टोरी के थे, कई मंजिल आ, के घर थे, तो ऐसा नहीं है। जो इंडस वैली सिविलाइजेशन के जो घर थे वो अधिकतर मल्टी स्टोरी नहीं सिंगल स्टोरी थे, सिंगल स्टोरी। एक मंजिला मकान ही मिलता है, दो मंजिला तीन मंजिला मकान नहीं मिलता है, ऐसा कहना गलत है, ठीक है। They were systematic town planning on the lines of the grid system. Grid system क्या होता है, ये इसको कहते हैं ग्रिड। जैसे एक मकान यहाँ बना है तो दूसरा यहाँ बनेगा, तीसरा यहाँ बनेगा, चौथा यहाँ बनेगा, पांचवा यहाँ, छठवां यहाँ, एक मकान यहाँ यहाँ यहाँ, मतलब प्लानिंग के तहत इंडस वैली सिविलाइजेशन के मकान बने हुए होते थे, उसको कहते हैं ग्रिड सिस्टम, ठीक है। ऐसा नहीं कि एक मकान यहाँ बना, यहाँ, फिर यहाँ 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 कहीं से भी करके बन गया, जैसे कि मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन थी, ठीक है। तो इस तरीके से अगर कंपेयर किया जाए ना तो मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन से भी बहुत ज़्यादा अपग्रेडेड हम लोग की सिविलाइजेशन थी इंडस वैली सिविलाइजेशन, जिसको हम लोग कहते हैं। अगला सवाल है, मोहनजोदाड़ो के बारे में कौन सी बातें सही है। मोहनजोदाड़ो एक इंपॉर्टेंट साइट है जो हड़प्पन सभ्यता में ही आती है, ये प्रेजेंटली पाकिस्तान के सिंध प्रोविंस में है। Which of the following statement about is true about Mohenjodaro, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। This is one of the largest site discovered by R D Banerjee, ये एक बहुत बड़ी साइट है जो आर डी बनर्जी ने खोजी है, ये बिल्कुल सही बात है, आर डी बनर्जी के द्वारा ही खोजी गई है ये, और एक काफ़ी बड़ी साइट है। ये कहाँ पे है, ये रवि नदी के मुहाने पे साइड में किनारे पे है, बिल्कुल सही बात है। मोहनजोदाड़ो का मतलब माउंड ऑफ डेड होता है, बिल्कुल सही बात है। मुर्दों का टीला, मोहनजोदाड़ो का मतलब मुर्दों का टीला होता है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। और मोहनजोदाड़ो में नृत्य करती हुई लड़की की कांस्य प्रतिमा मिली है, ब्रॉन्ज इमेज, मैं दिखा दूं कहो तो आप, ठीक है, बहुत ही फेमस थी है bronze image by, bronze image जो मिली है, ब्रॉन्ज इमेज मोहनजोदाड़ो, ये देखो गर्ल स्टैचू, ये वाली जो लड़की की इमेज है ये मोहनजोदाड़ो से ही खोजी गई है। ये वाली प्रतिमा बहुत पुरानी प्रतिमा है। आप सोचो 5000 साल पहले हम लोग जो है इस तरीके की प्रतिमा जो है कॉपर आइटम में बना सकते थे और बना के इस तरीके से सजा सकते थे। सोचिए तो उस टाइम की टेक्नोलॉजी कैसी होगी, बहुत ही शानदार होगी उस टाइम की टेक्नोलॉजी। मोदी जी की फोटो भी नीचे आ गई। <laughs> ठीक है, तो सारी लाइन सही है, जो भी ऊपर वाला क्वेश्चन था उसमें सारी लाइन सही है। अगले सवाल पे हम लोग चलते हैं। Which of the following are incorrect, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है? तो हड़प्पा के लोग चावल उगाते थे, हड़प्पा के लोग बिल्कुल सही बात है भैया, चावल उगाते थे। Irrigation was not practised in the civilization, irrigation की प्रैक्टिस नहीं होती थी उस सिविलाइजेशन में, ऐसा नहीं है, इरिगेशन की प्रैक्टिस होती थी, बिना इरिगेशन की प्रैक्टिस के आप चावल कैसे उगा लोगे, ठीक है। और घोड़े के जीवांश अमरी से प्राप्त हुआ है, घोड़े के जीवांश अमरी और सरकोटडा, सरकोटडा भी एक जगह है जहां से भी घोड़े के जो है अवशेष मिले हैं। तो ऑप्शन हो जाएगा ए और सी, ठीक है। चावल की खेती होती थी, इरिगेशन होता था, ठीक है, इरिगेशन होता था, ऐसा नहीं कह सकते इरिगेशन नहीं होता होता था, ठीक है। और घोड़े के जीवांश भी अलग अलग जगहों से हम लोग को मिले हैं। इससे ये भी कह सकते हैं कि हड़प्पा के लोग घोड़े को पालते थे और घोड़े का इस्तेमाल भी अपने रोजमर्रा के जीवन में करते थे, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता कितने वर्ष पहले अस्तित्व में आई थी? तो ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता एक तरीके से 2000 साल पहले अस्तित्व में आई थी, ठीक है। उससे पहले का तो कोई औचित्य है नहीं। इससे पहले आप जब वीडियो में जाइएगा तो मैंने पैलियोलिथिक, नियोलिथिक, मीजोलिथिक, चालकोलिथिक, ठीक है, इसके ऊपर बहुत एक अच्छा सा वीडियो क्वेश्चंस के माध्यम से मैंने समझाया है, पढ़ाया है, वो भी आप देखिएगा। इससे पहले जो चैप्टर वन वाला जो वीडियो है उसमें मैंने बहुत डिटेल में ये चीज़ बताई है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन कब से चालू हुई थी और उससे पहले क्या था, उससे पहले के लोग कैसे थे, प्रो हड़प्पा प्रोटो हड़प्पा के बारे में भी मैंने काफ़ी हद तक उसमें उस वीडियो में आपको जानकारियां दी हैं। Why did the Harappan people employ lime and burnt brick? Harappa के लोग निर्माण के लिए सूखी ईंटों के बजाय चूने की पकी हुई ईंटें क्यों इस्तेमाल करते थे, कच्ची ईंटें नहीं इस्तेमाल करते थे। देखो कच्ची ईंटें या मिट्टी की ईंटें अगर इस्तेमाल की होती तो 5000 साल में खत्म हो जाती, वो हमको मिलती ही नहीं वो ईंटें। लेकिन जो हड़प्पा के लोग हैं वो पका के ईंटें यूज़ करते थे। पका के ईंटें क्यों यूज़ करते थे? क्योंकि अधिकतर जो हड़प्पा की जो साइट्स वगैरह आप देखिएगा वो नदी के किनारे आपको मिलेगी, जहाँ पे नमी होती थी, जहाँ पे पानी होता था। तो पानी और, और अक्सर आप देखिएगा फ्लड्स भी आती थी। जैसे एक वो है कि चौहनदारों में सात से ज़्यादा बार जो है, चौहनदारों एक साइट है हड़प्पन सिविलाइजेशन की, जहाँ पे सात से ज़्यादा बार फ्लड आने के प्रमाण मिलते हैं। तो जब फ्लड्स आती थी तो कच्चे मीट, कच्चे ईंटें अगर यूज करते तो पूरी की पूरी सभ्यता गल जाती, बह जाती, इसलिए ईंटों को पका के यूज किया जाता था। चूने की पकी हुई ईंटों का इस्तेमाल इसलिए किया जाता था। क्यों? क्योंकि cities being on the bank of river, जो नदी के शहर नदियों के किनारे होने के कारण जलवायु नम थी। जब जलवायु ही हमारी नम है और कच्ची मिट्टी हम यूज करेंगे तो वो बहा ले जाएगी, वो उसमें कुछ बचेगा नहीं। देखो ये भी एक आता है कि ग्रेट बाथ का क्या मतलब है, मैं ये भी दिखाऊंगा आपको कि ग्रेट बाथ एक्चुअली होता क्या है, किसके बारे में बोला जा रहा है। सवाल पूछा है कि ग्रेट बाथ क्या होता है। असल में क्या है, एक बार आप देख लीजिएगा तो आपके जहन में वो बैठ जाएगा। देखिए बहुत बड़ा सा कुआं इस टाइप का रहता था हड़प्पा में, हड़प्पन सभ्यता में इस तरीके का बहुत बड़ा कुआं रहता था, मोहनजोदाड़ो का great bath, great bath of Mohenjodaro. यहाँ पे क्या है, रिचुअल्स होते थे, धार्मिक रिचुअल्स ये लोग करते थे बहुत बड़े। जैसे आज के टाइम पे भी आप नहान करने जाते हो ना, आप देखो जो नहान का जो कल्चर है वो कितना पुराना है। इनके पास भी, इन लोग ने भी इस तरीके का ग्रेट बाथ का एरिया बनाया हुआ था। एक तरीके से क्या, अब हिंदी में हम लोग नहान कहते हैं, ये लोग कुछ और कहते होंगे, लेकिन ये जो नहान वाला रिचुअल है ये मोहनजोदाड़ो के टाइम से चलता हुआ आ रहा है, ये आज का नहीं है। ठीक है, तो सवाल है कि इसका क्या काम होता था। तो ठीक है, इसका काम होता था venue for for some important ritual और फेस्टिवल सेलिब्रेशन, किसी महत्वपूर्ण अनुष्ठान एवं उत्सव के लिए इसका उत्सव का स्थान था। ये जो ग्रेट बाथ था मोहनजोदाड़ो में, ग्रेट बाथ जो था वो बड़े उत्सव की जगह थी जहां पे सेरेमनीज वगैरह मनाई जाती थी। इससे ये भी कह सकते हैं ना कि लोग पूरी तरीके से धार्मिक नहीं थे, लेकिन धार्मिक थे भी, क्योंकि धार्मिक थे इसका सबूत तो मिलता है, लेकिन कौन से भगवान की पूजा करते थे इसका पूरी तरीके से सबूत नहीं मिलता है। Consider the following statement A and B and choose the correct option. सही ऑप्शन को चुनना है। क्या है, दो ऑप्शंस क्या है। पहला option, the society of Indus Valley civilization was divided into four distinct social group. ठीक है, सिंधु सभ्यता चार अलग अलग सामाजिक समूहों में विभाजित थी। नहीं, बिल्कुल गलत बात है। जो चार समूह हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, इसका जो विभाजन है ये लेटर वैदिक सिविलाइजेशन में आ, आ, देखने को मिलता है करीब 600 बीसी के आसपास में। ठीक है, 800 से 600 बीसी के आसपास में ये देखने को मिलता है। उस टाइम पे इंडस वैली सिविलाइजेशन में, आप हड़प्पन सभ्यता में ये जो फोर फोल्ड क्लासिफिकेशन है, फोर फोल्ड क्लासिफिकेशन की जो बात होती है, चार वर्गों में समाज का बटा होना, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र और सबसे ऊपर ब्राह्मण, ये इंडस वैली सिविलाइजेशन में इस तरीके का कोई भी साक्ष्य हमको नहीं मिलता है। ठीक है, तो ये लाइन बिल्कुल गलत है। ठीक है, दूसरी लाइन क्या है, द सोसाइटी वाज पेट्रियार्कल. ठीक है, यानी कि महिलाओं का उतना सम्मान नहीं होता था और सब कुछ पिता करते थे, मतलब या मेल करते थे। इसका भी सबूत नहीं है। क्यों? क्योंकि जो योनि, योनि की पूजा बहुत ज़्यादा, सील्स बहुत ढेर सारी मिली है जिसके ऊपर योनि की पूजा है, तो महिलाओं को या जो लेडीज़ को as a mother nature, mother nature के तरीके पूजा जाता था। इसका एक अनु, अनुमान लगा सकते हैं हम, mother nature, mother nature, mother nature, mother nature को पूजा जाता था उस टाइम पे प्रकृति की या रिप्रोडक्टिव फोर्स के तौर पे। तो ये नहीं कह सकते कि हड़प्पा की सभ्यता पितृ पितरात्मक मस्तक थी, पेट्रियार्कल थी हिंदी में, जो वो होता है महिला वाला जो समाज होता है जिसमें महिलाएं डोमिनेट करती हैं उसको मैट्रियार्कल कहते हैं, जिसमें पुरुष डोमिनेट करते हैं, पुरुष के हाथ में बड़े बड़े कारोबार और बड़े बड़े स्ट्रेटेजिक डिसीजंस होते हैं, उसको पेट्रियार्कल समाज कहा जाता है। अगला सवाल देखते हैं, मेलुहा सुमेरियन का एक टेक्स्ट है जो बताता है सुमेरिया, ये मेसोपोटामिया की तरफ की बात हो रही है, तो वहां पे भी हमारे बारे में उनका एक कोई टेक्स्ट है जो मेलुहा बोलता है इंडस वैली सिविलाइजेशन को, इंडस वैली सिविलाइजेशन को मेलुहा बोलता है। ये बात बिल्कुल सही बात है। इंडस वैली सिविलाइजेशन को जो है सुमेरिया का एक टेक्स्ट है उसमें मेलुहा के नाम से जाना जाता है। और दिलमन और मकान दो इंटरमीडिएट स्टेशन थे, जब भारत से या इंडस वैली सिविलाइजेशन से लोग जो है लेके जाते थे सामान अपना सुमेरियन सभ्यता के पास में, तो कहीं पे दिलमन पड़ता था, कहीं पे मकान नाम के दो ऐसे जगह थे जहां लोग व्यापारी रुकते थे रास्ते में। इसका मैं जिक्र थोड़ी देर पहले कर चुका हूं जब मैं लोथल के बारे में आपको बता रहा था, तो दो दो ही स्टेटमेंट आपके सही है। तीसरा क्या है, in Mesopotamia Harappan seal were found, बिल्कुल सही बात है, मेसोपोटामिया में भी हड़प्पा की सील पाई गई है। तो तीनों ही all of this are correct statement, तीनों ही स्टेटमेंट आपके सही हो जाते हैं। जितना इसको इस सीरीज में पढ़ा देंगे 20-25 क्वेश्चन जितने भी रहेंगे उसके बाहर आपको कुछ भी देखने की आवश्यकता मुझे नहीं लगता है पड़ेगी या आपको देखना चाहिए भी, क्योंकि देखो ये जो एंशिएंट हिस्ट्री है ना, ये समंदर है, आप डूबोगे आप खो जाओगे, आपको यकीन मानिए रोकना पड़ेगा कि इससे ज़्यादा नहीं पढ़ना है। Consider the following statement A and B and choose the correct one. दो स्टेटमेंट दिए गए हैं और कौन सा स्टेटमेंट सही है ये चीज़ बताना है। तो पहला क्या है, लोथाल भगावा नदी पे स्थित है, बिल्कुल सही बात है। लोथाल जो है, जो इनका डॉकयार्ड था वो भगावा नदी पे स्थित है। कालीबंगन में आधा हड़प्पा और हड़प्पा संस्कृति के चरण मिलते हैं, यानी कि pre Harappa pro, proto Harappa culture, मतलब कालीबंगन हड़प्पा से पहले जो कल्चर था उसको प्रो प्री हड़प्पा कहते हैं, और उसके दोनों के बीच के जो ट्रांजिशन का फेज है उसको प्रोटो हड़प्पा कहते हैं। ठीक है, लिख के मैं बता देता हूं, प्री हड़प्पा फिर प्रोटो है, फिर रियल हड़प्पा है, रियल हड़प्पा। तो रियल वाला तो के बारे में तो हम लोग जब सब कुछ पढ़ ही रहे हैं, जब कुछ नहीं था तो उसको कहते हैं प्री हड़प्पा, जहां पे लोग हंटिंग गैदरिंग करते थे, ठीक है। पैलियोलिथिक में आ जाएगा ये, ये सारी चीजें पैलियोलिथिक में आ जाएगी, ठीक है। जो ट्रांजिशन फेज था उसको कहते हैं प्रोटो हड़प्पा। तो कालीबंगन नाम की एक, एक जगह है, कहाँ है, राजस्थान में एक जगह है जहाँ पे इंडस वैली सिविलाइजेशन की एक साइट थी। तो उसको उस वहाँ पे दो मतलब काफ़ी पुरानी साइट है, तो यहाँ पे वहाँ पे हड़प्पन सिविलाइजेशन के भी अवशेष मिलते हैं और उससे पहले की जो इवोल्यूशन था वो उसका टाइम का भी अवशेष मिलता है। कालीबंगन का एक और खास बात है कि यहाँ पे हर कालीबंगन के घर के हर जो खुदाई हुई है वहाँ पे फायर अल्टार मिला है। फायर अल्टार यानी कि यज्ञ जहाँ पे करते थे, हर घर से ऐसे अवशेष मिले हैं जहाँ पे ये चीज़ का सबूत मिलता है कि हर घर में यज्ञ होता था। In which of the following state the largest number of Harappan site are found? कौन सा ऐसा स्टेट है जहां पे सबसे ज्यादा जो है हड़प्पा की साइट मिली है? देखो क्या है कि इंडिया पाकिस्तान का जो पूरा बॉर्डर है ना, वो सारे जगहों पे बहुत ढेर सारी साइट मिली हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा साइट्स मिली हैं वो मिली है आपको गुजरात में। हरियाणा में भी बहुत ढेर सारी साइट्स मिली हैं, लेकिन ऑफिशियल जो डॉक्यूमेंट बोल रहे हैं, जो सीटेट के हिसाब से चलना है हमको, वो गुजरात मिल रहा है। राखी गढ़ी नाम की एक साइट मिली है हरियाणा में, जो सबसे बड़ी साइट है, लेकिन अभी किताब में अपडेट नहीं है, तो मुझे नहीं लगता कि आप लोग को वो नाम लिखना चाहिए किताब, मतलब ये चीज़, क्योंकि जो सीटेट का जो आंसर आएगा तो, तो किताब के हिसाब से ही वो लोग बना के देंगे। हड़प्पा मेड, हड़प्पा लोग क्या करते थे, सील बनाते थे स्टोन की, बिल्कुल सही बात है। Pot with yellow design, yellow design के पॉट भी बनाते थे। Spindle whorls made of iron, iron की खोज हो ही नहीं थी, तो हड़प्पा के लोग आयरन तो उससे तो कुछ बना ही सकते, वो टीन बनाते थे, कॉपर की चीजें बनाते थे। और सोने के वेसल्स भी पाए गए हैं, हाँ बिल्कुल सही बात है, सोने के वेसल्स भी कहीं कहीं पाए गए हैं। नहीं, सोने का वेजल्स कहीं नहीं पाया गया है, गोल्ड का जो है वेजल्स जो है, जो ज़्यादातर वेजल्स जो पाए गए हैं वो चीनी मिट्टी के पाए गए हैं, ठीक है, चीनी मिट्टी के पाए गए, सोने के वेजल्स नहीं पाए गए हैं। अच्छा ये भी बात है, एक और बात सोचने की है कि जो सोने के वेजल्स होंगे वो तो चोरी करने वाले चोरी कर ले गए होंगे, क्योंकि जो भारत और पाकिस्तान के बीच का जो एरिया है वहीं से तो सारे शासक रूलर वगैरह आए हैं, तो अगर मिला होगा कुछ सोने का तो खोद ले गए होंगे, जो चीनी मिट्टी का मिला वो छोड़ दिया होगा, ठीक है। तो जो सोने के वेजल्स के बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता है, लेकिन ऊपर का दोनों ऑप्शन ए और बी बिल्कुल पूर्णतया सही है, उसमें कोई डाउट नहीं है।
अगला सवाल है कि कौन सी ऐसी जगह है इंडस वैली सिविलाइजेशन के जहाँ पे लोगों को बरी किया जाता था ग्राउंड पे, जहाँ पे सीधे सीधे उनका जो सर है वो नॉर्थ की तरफ किया जाता है। ये बहुत फेवरेट क्वेश्चन है सीटेट वालों का भी और यूपी पीसीएस वालों का भी, एक बहुत इंपॉर्टेंट सा, बहुत फे-, मतलब फेवरेट सा क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसका आंसर आप याद कर लो कि मुर्दा को जो म-, मरे हुए लोग हैं उनको नॉर्थ दिशा में करके जहाँ पे उनको दफनाया जाता था वो जगह का नाम था इनाम गाँव, यूपी में पड़ती है ये जगह, इनाम गांव उत्तर प्रदेश में ये जगह पड़ती है। फेवरेट क्वेश्चन है, इसको आप याद कर लो, ठीक है। जैसे कि जब लोग मर जाते हैं तो एक निश्चित दिशा में उनका मुंह करके उनको बैठा के उसको उस पर से मिट्टी लोग डाल देते थे, तो उस जगह का नाम है, अ, इनाम गांव, ठीक है। तो ये था हमारा आज का बीस क्वेश्चन जिसमें हड़प्पन सिविलाइजेशन के सारे, अ, टॉपिक, सारे जो इंपॉर्टेंट सेक्शंस थे वो मेरे ख्याल से मैंने कवर कर लिया। अगला जो क्वेश्चन वो बनेगा वैदिक एज का, हम लोग पढ़ाई करेंगे इसके बाद वाले चैप्टर में, ठीक है। Thank you so much for watching this video, ठीक है। Please like, share and subscribe also.